केकेआर और मुंबई इंडियंस के बीच हुए IPL 2022 के 14वें मुकाबले में मज़ेदार मुकाबला देखने को मिला। पैट कमिंस की धुआंधार पारी ने मुंबई से मैच छीन लिया। किम्स ने एक सौ बासठ रनों का पीछा करते हुए चार ओवर रहते हुए केकेआर को जीत दिलाने के लिए 15 गेंदों में नाबाद छप्पन रन की पारी खेली, जिसमें चार चौके और छह छक्के शामिल रहे। किम्स की पारी देख जहां कई दिग्गज हैरान हैं, वहीं कप्तान श्रेयस को भी अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। Shreyas Iyer ने कहा कि जब मैं उनके बगल में बल्लेबाजी कर रहा था तो वो नेट्स में बार-बार गेंदबाजी कर रहे थे। श्रेयस ने कहा कि वेंकटेश्वर अय्यर के लिए एंकर की भूमिका निभाने की योजना निर्धारित की गई थी और किम्स से उम्मीद की जा रही थी कि वो हर चीज़ पर बस स्विंग करेंगे जैसे वो पहले करते थे। Shreyas Iyer ने जीत के बाद कहा, असाधारण जिस तरह से किम्स गेंद पर अटैक कर रहे थे, मुझे विश्वास नहीं हो रहा था, क्योंकि कल जब मैंने उसे नेट्स पर बल्लेबाजी करते हुए देखा तो वो बार-बार बोल्ड हो रहे थे। उनके बगल में तब मैं भी नेट्स पर बल्लेबाजी कर रहा था। टाइम आउट के दौरान वेंकटेश्वर के लिए एंकर छोड़ने और पैट कमिंस को हर चीज़ पर स्विंग करने के लिए कहने की योजना थी, क्योंकि वो पहले भी यही करते आ रहे हैं। उन्होंने आगे कहा, जब मैं बल्लेबाजी के लिए गया तो मैंने उसे गेंद को टाइम करने के लिए कहा, क्योंकि वो गेंद को थोड़ा ओवर हिट कर रहा था। हमें टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों के रूप में जिम्मेदारी लेनी होगी। हम सभी में लंबे समय तक गेंद को हिट करने की ताकत है। दोनों पारियों में पावर प्ले में पिच काफ़ी समान थी। पावर प्ले के बाद मुझे लगता है कि ये बहुत आसान हो गया। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।